अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मिर्ची के पकौड़ों की रेसिपी। इसको हम बिल्कुल जोधपुरी स्टाइल में बनाएंगे। बहुत ही फेमस ये मिर्ची वड़ा है वहाँ का और यकीन मानना बहुत ही अमेजिंग सा इसका टेस्ट आता है। चलिए फिर देख लेते हैं इसे हम किस तरह से बनाएंगे। सबसे पहले हम बेसन को छान लेंगे। तो मैंने ये एक कप बेसन लिया है। छान कर अगर आप इस्तेमाल करेंगे ना तो इसके रिज़ल्ट ज़्यादा बेटर आते हैं। और इसको छानने के बाद अब इसमें हम शामिल करेंगे वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे हम इसमें नमक। और अब इसमें देखिए ये एक पिंच डालेंगे हम हींग। हींग से बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आएगा। और अब आधा टीस्पून लेंगे हम अजवाइन। हाथ पे इसको रखेंगे और थोड़ा सा इसको क्रश करके तब इस्तेमाल करेंगे। सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका बैटर तैयार कर लेंगे। इसकी जो कंसिस्टेंसी है हमें ना तो बहुत ज़्यादा पतली रखनी है और ना ही बहुत ज़्यादा थिक। तो ये देखिए इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब इसको हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। इधर हम आलू की Stuffing तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने दो टेबल स्पून लिया है तेल और अब इसमें हम शामिल करेंगे आधा टी स्पून राई। अगर आपके पास सरसों हो तो आप वो भी ले सकते हैं। अभी एक टीस्पून लिया है Hari Mirch और Adrak ka paste. इन दोनों को हमने दरदरा सा क्रश कर लिया था। थोड़ा सा इनको क्रैकल हो जाने देंगे। तो जब ये मसाले क्रैकल हो जाएंगे तो अब इसमें हम शामिल करेंगे वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर, आधा टी स्पून लेंगे भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, आधा टीस्पून लेंगे पिसी हुई लाल मिर्च, आधा टीस्पून डालेंगे कुटा हुआ धनिया। अगर आपके पास कुटा हुआ धनिया ना हो तो तब आप इसमें पिसा हुआ धनिया भी ले सकते हैं। आधा टीस्पून लिया है Garam masala powder, थोड़ा सा डालेंगे नमक, यानी टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। एक पिंच डाला है इसमें हींग। अब इन सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुछ सेकंड पकाने के बाद अब इसमें हम शामिल करेंगे एक टीस्पून शक्कर। शक्कर डालने से मिर्ची वड़ा का जो टेस्ट है ना बहुत ही अमेजिंग आता है। इसमें हल्की हल्की सी जो स्वीटनेस होती है ना वही इसका असल टेस्ट होता है। अगर आप शक्कर नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन पर्सनली मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि इसमें आप शक्कर ज़रूर डालें। अब हमने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए थे जिनको उबाल करके मैश कर लिया है। अच्छे से इसे भी हम मसालों के साथ में मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम आपको इस टाइम पे बिल्कुल भी हाई नहीं रखना, बिल्कुल लो रखेंगे। और सभी मसालों को जब हमने अच्छे से मिला दिया तो थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेंगे।
फिर इसमें हम शामिल करेंगे एक टीस्पून नींबू का जूस। आप इसकी जगह आधा टीस्पून अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Stuffing थोड़ी सी ठंडी होनी चाहिए, तभी आपको इसमें नींबू का जूस डालना है, नहीं तो ये कड़वा हो जाएगा मसाला। बारीक कटा हुआ डालेंगे इसमें Hara Dhaniya. अब सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस मसाले को ठंडा होने के लिए रख देंगे। इधर हमने ये छः हरी मिर्चें ली हैं। तो मैंने ये इस तरह की मिर्चें ली हैं, ना ही ये बहुत ज़्यादा मोटी हैं और ना ही बहुत ज़्यादा पतली। आप अपनी पसंद की किसी भी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, मिर्च में इस तरह से बीच में चीरा लगाएंगे और इसके जो ये सीड्स हैं ना, इन्हें हम निकाल देंगे। तो जिससे हम आलू वगैरह छीलते हैं ना, उसी से हम ये बीज निकाल देंगे। बीज निकालने का जो रीज़न है वो ये है कि हम इसमें आलू की Stuffing जब भरेंगे ना तो काफ़ी अच्छे से वो इसमें भर जाएगी। क्योंकि जब बीज होंगे तो Stuffing थोड़ी कम रहेगी, इसलिए निकालना बीज ज़्यादा ज़रूरी है। आप चाहें तो नहीं भी निकालें, ऐसे भी आप बना सकते हैं। अब हम ये आलू की जो Stuffing हमने तैयार की है ना, इसको लेंगे और मिर्चों में इसी तरह से हम अच्छे से भर देंगे मसाला ये। आप इस मिर्ची वड़ा को इफ्तार में ट्राई करें, यकीन मानना आपकी फैमिली में सभी को पसंद आने वाला है ये, बहुत ही टेस्टी लगता है। देखें सभी मिर्चों में हमने आलू की जो Stuffing है ना अच्छे से फिल कर दी है। अब इसमें से हम थोड़ी सी मिर्चें फ्राई कर लेंगे, थोड़ी सी हम उठा के फ्रिज में रख देंगे। इधर हमारे बैटर को रखे हुए भी लगभग पंद्रह से सोलह मिनट हो गए हैं, काफ़ी अच्छे से ये सेट हो गया है। अब इसमें हम दो पिंच डालेंगे Baking soda या मीठा सोडा, एक टीस्पून डालेंगे इसमें तेल। तेल डालने से मिर्ची वड़ा की ऊपर की जो कोटिंग है ना वो बहुत ही क्रिस्पी बनती है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलिए अब मिर्चों को हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ हमने तेल को मीडियम गरम कर लिया है। बैटर को पहले हम मिक्स करेंगे, मिर्च लेंगे और बेसन से अच्छे से हम इसे कोट कर देंगे और फिर इसको हम तेल में डाल देंगे। सभी मिर्च इसी तरह से हम तेल में डाल देंगे। मिर्चों को हमारी फ्राई होते हुए थोड़ा सा टाइम हो गया है। अभी इसको दूसरी साइड से पलट देंगे और ये देखें दोनों साइड से मिर्चों को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। बहुत ही खूबसूरत सा ये देखें इस पर गोल्डन कलर आया है। अभी इनको हम निकाल लेंगे और इस तरह से बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के हमारे मिर्ची वड़ा बनकर बिल्कुल तैयार हैं। अब एक पीस मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और इस तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।